हेलो हाई स्टूरेंट्स वेलकम एक टो मैं चैनल लार्निंग विद दिव्या आज बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं होम साइंस के स्टूरेंट्स के लिए जितने भी टीजीटी पीजीटी नेट के स्टूरेंट्स हैं वीडियो को देखना ना भूलें वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट्स मैंने इन्हें पॉइंट आउट कर दिया है तो आपके एजाम्स में बहुत हैल्फुल रहेंगे ठीक है ना तो ध्यान पूर्वक देखना है आपको वीडियो को लास तक चलिए लेट्स स्टार्ट टॉपिक पहला पॉइंट क्या है कपास का पॉधा तीन फूट से लेकर चार फूट तक उंचा होता है कभी-कभी आपसे कपास के पॉधे की उंचाई पूछ लेते हैं कपास का पॉधा एक वर्ष का होता है ठीक है यह भी पूछ लेते हैं भारत में हैम फसल जो है वह बार्ड पॉध हो मतला है करनाड का महाराष्टर में पैदा किया जाता है ठीक है रेमी के नेशे आपके नेटल के पौधे से प्राप्त होते हैं मरीनो जाती की भेड से सर्वशेट एवं उत्तम कोटी का उन प्राप्त होता है सारन एक सिंथेटिक फाइवर है यह विनाइल डोन क्लोराइट से बनता है ठीक है डाइनेल यह रेशा है जो एक्रिलिक और विनाइल क्लोराइट से बनता है जेफ्रॉन भी एक सिंथेटिक रेशा है, यह नाइट्रिक एक्रिलिक से बनता है, कभी-कभी आपसे पूछ लियाता है, जैसे नाइलॉन के है पॉलियामाइड है, ठीक है, हेक्जामिथाइल डायापिक और एडिपिक एसट से बनता है वो, हेक्जामिथाइल डायामीन, ओके नेक्स देख लेते हैं, रेशम बनी की अवस्था का क्रम क्या होता है, बहुत बार पूछा लेता है, बच्चे बहुत कन्फ्यूज होते हैं, तो अंडा, अंडे से लार्वा, लार्वा से प्यूपा, दैन प्यूपा से कीडा, मौथ, ठीक है, टाइपस ओफ सिल्क कितनी होते हैं, देखे, दो तरीके के होते हैं, वाइल्ड, मतलब स्वा निर्मी, जो खुच से पैदा होते हैं, और यह होते हैं, तो वाइल्ड कॉन-कॉन से होते हैं, मुंगा, अरंडी और टसर, अरंडी को एरी सिल्क भी बोलते हैं, ERI, ठीक है, और यह कोशन पूछा जोका है, एक प्रामस्तिक्ष मतलब जो सेरेब्रम होता है वो पूरे माइंड का सेविन बाई एट मतलब साथ बटे आठमा भाग होता है पसीना निकालने वाली ग्लैंड को आप सोएत ग्रंथिया कहते हैं तैल ग्रंथियों से सीवम नामक तैलिये पधार निकलता है नेक्स्ट मार्थन्डम योजना दॉक्टर स्पेंसर हैच द्वारा मद्रास में स्टार्ट की गई थी फिरका विकास योजना ये सारी योजना के प्रसार से सम्मन्दिध हैं गवर्मेंट के द्वारा मद्रास गवर्मेंट के द्वारा 1946 में 34 फिरका में स्टार्ट की गई थी next point प्रसार शिक्षा में प्रियुक्त होने वाली विधिया या methods तो अगर हम individually यूज करते हैं प्रसार के methods ग्रुप में यूज करते हैं और जन मास मेडिया में ठीक है मास में यूज करते हैं तो व्यक्तिगत संपर्ग विधि कौन कौन सी है न ये व्यक्तिगत विधि वह है गर ये खेत ब्रमन कारेयले से गॉल व्यक्तिगत पत्र या टेलिफोन कॉल ठीक है अब हम बात कर लेते हैं समू संपर्ख विदी में कौन कौन सी विदियो का यूज करते हैं तो आपके करते हैं प्रदर्शन, बैंठिके, व्याक्यान, समू पैनल यार चर्चा इसको संगोष्टी भी बोलते हैं हिंदी में, कारिशालाएं, प्रदर्शनी या आयोजी, टूर, यात्रा या दौरा ये ग्रुप में होने वाले मैथोड्स हैं जो यूज किये जाते हैं ग्रुप में और लास्ट आपके बड़ता है जब हम जन संपर्ख मतलब बहुत मास, बहुत भीड से संपर्ख करते हैं तो कौन सी विदी का यूज करते हैं प्रसार की अक्वा प्रसार के अब लास्ट आपके अग्रुप में जाते हैं जिसे बंगाल के सुन्दरवन में ग्रामिल पुना निर्माण की योजना कहा जाता है या कहते हैं नेक्स्ट श्री एफ एल ब्रेन ठीक हैं ब्राउन लिखाता है ब्रेन के द्वारा गुणगाओं परियोजना 1920 में स्टार्ट की गई थी इटावा परियोजना अमेरिकन इंजिनियर अलबर्ट मेयर ने 1948 में स्टार्ट की थी श्री एस के डे जो को नीलो खेरी प्रियोग के संस्था पक मारा जाता है या वो मान थे ठीक है नेक्स्ट है बीस सूत्री कारिक्रम 20 सूत्री कारिक्रम जो है वो प्राय मिल्स्टर इंद्रा गांधी ने सन 1975 में स्टार्ट किया था बाएफ, बाएफ, डवलोप्मेंट रिसार्च फांडेशन के स्थापना स्वर्गिय डॉक्टर मनी भाई देसाई के दौरा सन 1967 में एक गैर लाब पब्लिक ट्रस्ट के रूप में हुई थी ठीक है, नेक्स्ट है, गैर लाब मतलब एंजियो बॉडी थी ये भारत में पंच वर्षी योजना का कारेकरम इस से भी कभी कभी कोश्टन पूश लिया जाता है तो पहली पंच वर्षी योजना थी, फर्स फाइव प्लान 51 to 56, सेकंड था 56 to 61, इसमें त्रतिय पंच वर्षी योजना जो थी, वो 61 to 66 थी, इसी के बीच में एक थी अन्वल प्लान आया था तीन वर्षी योजना थी, जो 66 to 69 थी, चतुर्त पंच वर्षी योजना यह फॉर्थ फाइव प्लान था 69 to 74, फिफ्थ फाइव प्लान 74 to 79, 79 to 80 वीच में एक बार फिर से अन्वल प्लान आया था, ठीक है 6th फाइव प्लान था 1982 to 85, 7th फाइव प्लान था 85 to 90, 8th पंच वर्षी योजना में भी 1992 से में आपके एक एक अन्वल प्लान आया था, और 8th फाइव प्लान का पीरिट था, वो 92 to 97 था, 9th फाइव प्लान का था 97 to 2002, 10th का 2002 to 2007, then 11th 2007 to 2012, and 12th इस जो आप तो पंच वर्षी यो उजना आया खतम कर दिया है, वो नहीं है, तो बार भी पंच वर्षी उजना जो है, वो 2010 to 2017, 8th से वहले 1992 था के एन्वल प्लान था, then 85 फाइव प्लान का टाइम 1992 to 1997 है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, ओडियो विडियो एड्स, या बोलिए श्रफ विदरश्य सामगरी, क रिकॉर्डिंग्स, टेलिफोन या सारवजनी भांश्रण जो दिया जाता है, ठीक है, अब यहाँ पे केवल हैं, दरश्य सामगरी, दरश्य सामगरी को तीन भागों में डिवाइड़ किया है, एक है नॉन प्रोजेक्टिड, एक है प्रोजेक्टिड और अदर्स में, तो अगर आपसे केवल पूछा जा है इनमेंसे जो मैं बता रहे हूँ यह क्या है दरश्य सामगरी, अगर ऐसे पोछते हैं, दरश्य सामगरी में नौन प्रोजेक्टिड कोझसी है, तो आपको अच्य से पढ़ लेना है, ठीक है, तो दरश्य सामगरी कौण कौण सी होती है, न लावा भी वीजुलेट्स में आती है वो आते है आपके चार्ड पोस्टर ठीक है और यह सारे नॉन प्रजेक्टी है चॉक बोर्ड और बुलेटिन बोर्ड जो मैंने दूसरे पेज पर भी लिख दी है यह तो सारे वैसे विजुल आपके दरश इसामगरिया हैं लेकिन अगर प्रोजेक्टड और नॉन प्रोजेक्ट में करके पूछा जाता है तो इस तरीके से मैंने बता दिया है और लास्ट में आपके हैं श्रब विद्रश इसामगरिया जो आडियो वीडियो दोनों ही होती है ठीक है जिसमें आप सुन भी सकते हैं देख भी सकते हैं वो कौन- मुवीज, विडियो, टेलिविजन, ड्रामा या कटपुथली शो और इसके अलावा आप कहता है लोग घीत या लोग नरते हैं तो स्टूडेंट्स यहां पर रैप अप कर रही हूँ यहां पर आपको इंपॉर्टन चीज़े मैंने बता दी है नो डाउन कर लीजिएगा सम जानकरी के साथ